Hello my dear students, welcome to Advait Education. मैं दीपाली पांडे आप सभी का स्वागत करती हूँ Advait Education पर। My dear students, जैसा कि हम क्या देख रहे हैं, द मोस्ट ImportantMetersByDeepaliMam. यदि हम मोस्ट ImportantMetersByDeepaliMam देख रहे हैं, जो कि चाहे आपका Railway का एग्जाम हो, चाहे SSC का एग्जाम हो या किसी भी चीज का पेपर हो जिसमें कि science पूछी जाती है, तो ये Meters से क्वेश्चन आना फिक्स होता है, तय होता है। कुछ Meters हमने देख लिए हैं, कुछ Meters आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो हम चीजों को रिलेट करके पढ़ेंगे, है ना। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हमको रट लेना है। मैम कुछ चीजें ऐसी बताती हैं जिससे हम रिलेट करके उस मीटर को या पर्टिकुलर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है कोई भी चीज का, है ना, किसी भी चीज को मेजर कर रहा है तो हम रिलेट करके दिमाग में बिठा लेंगे एंड याद रखेंगे। तो चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट जो है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट क्या है। आपके सामने है आज का पहला इंस्ट्रूमेंट एंडोस्कोप। बेसिकली एंडोस्कोप क्या है एंड एंडोस्कोपी क्या है, दोनों चीजें अपन समझेंगे, है ना। आपको यहाँ पर एक कुछ पाइप सी दिख रही है और ऐसा इसमें बना हुआ है, है ना। एंडोस्कोप बेसिकली क्या है कि जब आपके शरीर के अंदर, सपोज करिए आपको यदि पैर में चोट लग गई, हड्डी टूट गई, तो आपने एक्सरे करा लिया, आपको पता चल गया कि हाँ यार हड्डी टूटी हुई है, है ना। हार्ट में कोई इशू आ रहा है तो आपने ईसीजी करा लिया, उससे आपको पता चल गया। लेकिन यदि आपके small intestine, large intestine, stomach अंदर यानी अंदरूनी जगहों में कोई इशू आ गया, जैसे अल्सर ही हो जाता है स्टमक में, तो कैसे पता करोगे, है कि नहीं। एंडोस्कोपी के थ्रू क्या करते हैं, जो ये पाइप दिख रही है, जैसे अभी कोविड में करते हैं ना, ऐसे माउथ से इंसर्ट कराते हैं एक पाइप, एग्जैक्टली वैसे इसमें दो चीजें होती हैं, एक अपर वाला होता है, एक इन, अ, लोअर वाला होता है। तो अपर वाले में क्या करते हैं, ऊपर से एक पाइप इंसर्ट किए और जैसे सपोज आपको स्टमक के अंदर चेक करना है, लार्ज इंटेस्टाइन या स्मॉल इंटेस्टाइन, किसी में भी चेक करना है कि क्या इशू है, वहां तक ये पाइप जाएगी बकायदा। यानी कि हम देख रहे हैं डाइजेस्टिव सिस्टम के एंड तक पाइप जा रही है, है ना। तो आप एंडोस्कोप को याद कैसे रखोगे, एंडोस्कोप का एंड उठा लो। एंड का मतलब है मैम कि डाइजेस्टिव सिस्टम के एंड तक ये पाइप जाती है। सबसे लास्ट पार्ट क्या होता है, एनस होता है, है ना, पूरी एनस तक जाती है, पता करते हैं हम कि क्या इशू है। तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि मैम एंडोस्कोप जो है वो एंड तक जाता है, यानी कि शरीर के अंदर क्या इशू है, लाइक आपके टिश्यूज में क्या इशू आ गया है, है ना, large intestine, small intestine, stomach के, तो ये सारी चीजें चेक करते हैं। और ये प्रोसेस क्या कहलाती है, यही प्रोसेस जिसके थ्रू हम पाइप माउथ से या कि यदि लोअर पार्ट से चेकअप कर रहे हैं तो एनस से इंसर्ट करते हैं, यही प्रोसेस जो है आपकी एंडोस्कोपी कहलाती है। क्लियर? चलिए Endoscopy is the insertion of a long thin tube directly into the body to observe an internal organ or tissue in detail. Exactly. Internal organ या tissue के बारे में आपको जानकारी चाहिए है तो कैसे करोगे? आप माउथ से या लोअर पार्ट से इंसर्ट करोगे पाइप को और उसके थ्रू आप देख पाओगे। तो याद रहेगा ना कि एंड आता है, इसलिए मैम हम पूरा शरीर के अंदर तक एंड तक डालते हैं पाइप को, इसलिए एंडोस्कोपी के अंदर हम क्या चेक करते हैं? इंटरनल ऑर्गन्स के बारे में हम पता करते हैं। क्लियर? चलिए, It can also be used to carry out other tasks including imaging and minor surgery. Endoscopes are minimally invasive and can be inserted into the opening of the body such as mouth or anus. This is the important कि दो ओपनिंग है अपने शरीर में, पहला है माउथ, दूसरा है एनस। तो हम दोनों जगहों से ही इंसर्ट करके इस पाइप के थ्रू क्या करते हैं, चेक करते हैं कि भाई इंटरनल प्रॉब्लम क्या हुई है। सपोज बहुत दिनों से पेट में दर्द है, है ना, दवाइयां नॉर्मल लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है, तो फिर क्या करेगा डॉक्टर? डॉक्टर एंडोस्कोपी करेगा भाई के अंदर चेक करें कि क्या बात है। तो याद रहेगा एंडोस्कोपी क्या प्रोसेस है एंड एंडोस्कोप क्या करता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एंडोस्कोप क्या है? मानव शरीर के अंदर के भाग को देखने हेतु प्रयुक्त यंत्र है, यू, यूज किया जाने वाला कहना चाहिए। अंदर के जो अंदर के ऑर्गन्स को देखने के लिए यूज किए जाने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है और ये प्रोसेस एंडोस्कोपी कहलाती है। आइए नेक्स्ट देख, ये देखिए यहाँ पर बना हुआ है, ये देखिए यहाँ पर बना हुआ है बाकायदा कि एंडोस्कोपी प्रोसेस के थ्रू ऐसे इंस्ट्रूमेंट से ये पाइप इंसर्ट की गई। देख पा रहे हो कहाँ तक गई है, स्टमक से नीचे जा रही है, है ना। तो पूरा अंदर तक क्लास तक जाती है एंड इसके थ्रू फिर हम स्कैन करके ऐसे मॉनिटर यहाँ पर बना होता है जिसके थ्रू हम पूरा देख पाते हैं कि भाई अंदर कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं माय डियर स्टूडेंट्स, हाइड्रोमीटर क्या होता है, है ना। हाइड्रोमीटर, पहली बात तो जैसे मैंने बताया था कि मैम लैक्टो लैक्टिक ये सारी चीजें कहीं पर आएंगी, मतलब वो मिल्क कर्ड इन चीजों से ही रिलेटेड होगा। ठीक उसी प्रकार से दूसरी बात भी ध्यान रखोगे कि कहीं पर भी यदि आपको हाइड्रो दिखता है, हाइड्रो वर्ड आता है, इसका मतलब होता है वाटर या पानी। लगभग वेल नोन होगा सभी को, है ना, सभी को पता है। तो इतना ध्यान रखना कि यदि नहीं भी चीजें याद है, यदि हाइड्रो वर्ड कहीं पर आ रहा है तो लगभग वो लिक्विड से ही रिलेटेड होगा, कुछ उसी का कुछ ना कुछ मेजर करेगा। क्लियर? चलिए अब हाइड्रोमीटर एक्चुअल में होता क्या है? तो हाइड्रोमीटर से हम बेसिकली किसी लिक्विड की, तरल की, वाटर की क्या मेजर करते हैं, डेंसिटी मेजर करते हैं कि एक्चुअल में वो कितना डेंस है, कितना उसका घनत्व है। चलिए, a hydrometer is an instrument used for measuring the density of liquid based on the concept of buoyancy. They are typically calibrated and graduated with one or more scales such as specific gravity. आप यहाँ पर क्लियरली देख पा रहे हो कि ये कोई जार है जिसके अंदर हमने कोई लिक्विड रखा है। सपोज हमको मेजर करना है कि कितना डेंस है एक्चुअल में, ठीक है। हमने हाइड्रोमीटर लगा दिया और हमने देखा उसकी रीडिंग जहां तक जाएगी हमको पता चल जाएगा कि भाई जो तरल हमने डाला था, जो लिक्विड हमने डाला था, उसकी डेंसिटी या उसका घनत्व कितना है। तो याद रहेगा कि हाइड्रोमीटर क्या मेजर करता है मैम? हाइड्रोमीटर जो है द्रवों का आपेक्षिक घनत्व, रिलेटिव डेंसिटी मेजर करता है। याद रखोगे कि जो हाइड्रोमीटर, पहली बात तो, तो ध्यान रहेगा ये वाटर याद रखोगे। क्या हाइड्रोमीटर आया तो आप वाटर याद रखेंगे, वाटर के बाद क्या याद रखेंगे? देखो पहला तो यही खत्म हो गया। अब यदि ऑप्शन में सिर्फ वाटर से रिलेटेड एक ही चीज है तो आप बड़ी आसानी से टिक कर लोगे, लेकिन यदि पानी से ही रिलेटेड चार चीजें दे दिया कि भाई पानी का घनत्व, तो पानी का आयतन, पानी का ये चार ऑप्शन दे दिया, तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तब आपको पता होना चाहिए कि हाइड्रोमीटर एक्चुअल में जो है किसी लिक्विड का या वाटर का आपेक्षिक घनत्व या कहें कि रिलेटिव डेंसिटी मेजर करता है। तो मैम याद कैसे रखेंगे? Hydro is related to water, hydro का मतलब ही होता है वाटर, लेकिन क्या मेजर करेगा भाई? दैट इज आपेक्षिक घनत्व या रिलेटिव डेंसिटी। याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट भी हाइड्रो से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट है आपका हाइड्रोफोन। हाइड्रोफोन बोले या इसका दूसरा नाम भी है अंडर वाटर माइक्रोफोन। क्लियर? चलिए अब हाइड्रो फिर से आ गया मैम, हाइड्रो फिर से आ गया, हाइड्रो फिर से आ गया, यानी कि मतलब है नो डाउट ये रिलेटेड होगा वाटर से, पानी से रिलेटेड होगा, है ना, बिल्कुल होगा मैम। लेकिन जब ये वाटर या उससे रिलेटेड होगा तो इतना तो क्लियर हो गया, आधी चीज तो क्लियर हो गई, लेकिन फोन भी तो आ रहा है साथ में, है ना, फोन भी तो आ रहा है साथ में, तो क्या होगा? बेसिकली जो पानी के अंदर यूज किया जाता है माइक, उसको हम कहते हैं हाइड्रोफोन, है ना। अ हाइड्रोफोन जो है is a microphone designed to be used underwater for recording or listening to underwater sound. Suppose करिए पानी के अंदर जो बढ़िया एक ऐसी वेव सी आती रहती है ना, कुछ अच्छा सा साउंड है, कैसे पता चलेगा भाई कैसा साउंड प्रोड्यूस हो रहा है? आप नॉर्मल माइक को तो वहां डाल नहीं सकते, उसके अंदर पानी भर जाएगा, उसकी फंक्शन ही खत्म हो जाएगा, है ना। इसलिए डिजाइन किया गया कि भाई हमें बनाना चाहिए एक हाइड्रोफोन जो पानी के अंदर के साउंड को भी बता पाए, है कि नहीं। तो हमने पानी के अंदर डाला हाइड्रोफोन और देखा कि भाई वो तो साउंड रिकॉर्ड, साउंड दिखा पा रहा है, हमको बता पा रहा है, है कि नहीं। बस जो नॉर्मल माइक जैसे होता है ठीक उसी तरीके से पानी के अंदर जो माइक होता है जो हम रख सकते हैं, यूज कर सकते हैं, that is called as hydrophone. Clear? तो हाइड्रोफोन का दूसरा नाम क्या है? Under water microphone. Normally mic होता है, माइक्रोफोन होता है, है ना।
तो बस यदि हम पानी के अंदर उसको रखेंगे, यूज करेंगे, that is called as under water microphone. तो मैम याद कैसे रहेगा? हाइड्रोमीटर बताया आपने, हाइड्रोफोन बताया, तो भाई हाइड्रोमीटर है तो हाइड्रोमीटर से हमने याद रखा कि हाइड्रो एंड हाइड्रो दोनों जगह आ रहा है, चाहे हाइड्रोमीटर हो चाहे हाइड्रोफोन हो। लेकिन तो ये चीज आधी क्लियर हो गई कि दोनों ही चीजें पानी से रिलेटेड है। लेकिन हाइड्रोमीटर में थोड़ा तो ध्यान रखना पड़ेगा यार कि हाइड्रोमीटर आपेक्षिक घनत्व मेजर करता है। अब इसमें ज्यादा ध्यान नहीं रखना है। हाइड्रोफोन आ गया यानी कि फोन ही होगा, जो नॉर्मल फोन हम यूज करते हैं, है ना। फोन में दोनों चीजें होती हैं, स्पीकर भी, loud sorry speaker loud speaker भी होता है, माइक भी होता है। लेकिन यहाँ पर जो हाइड्रोफोन है हमारा, बेसिकली पानी के अंदर हम जिसको यूज कर सके माइक को, वही कहलाता है आपका हाइड्रोफोन या कि अंडर वाटर माइक्रोफोन। क्लियर? चलिए, तो ये ध्यान रहेगा। पानी के अंदर ध्वनि तरंगों की गणना करने में, बिल्कुल पानी के अंदर जो है ध्वनि तरंग किस तरीके से प्रवाहित हो रही है, साउंड कैसा है, यदि हमको सुनना है, देखना है, तो हम क्या यूज करेंगे सुनने के लिए? दैट इज हाइड्रोफोन यूज करेंगे। क्लियर? याद कैसे रहेगा मैम? जो नॉर्मल माइक्रोफोन होता है भाई वो तो हम पानी में डाल नहीं सकते, वो तो खराब हो जाएगा। कुछ तो चीज चाहिए पानी के अंदर के साउंड को सुनने के लिए, तो हम क्या यूज करते हैं? That is hydrophone. Clear? चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? नेक्स्ट है हाइग्रोमीटर। अब यहाँ पर कोई हाइड्रो नहीं आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है हाइग्रो। क्लियर? हाइग्रोमीटर का यूज किसके लिए किया जाता है? तो हाइड्रो जो है basically hygrometer is an instrument used to measure the amount of water vapour in the air, soil और कंफाइंड स्पेसेस। बेसिकली कहें कि ह्यूमिडिटी मेजर करते हैं, चाहे वो सॉइल हो या एयर हो, कहीं पर भी। अब हम याद कैसे रखेंगे? देखो H for hygro, H for humidity, ऐसे भी आप याद रख सकते हो। हाइग्रोमीटर आया मींस ह्यूमिडिटी मेजर करेगा, कहाँ की करेगा भाई? नो डाउट एयर की, सॉइल की, जहां पर ह्यूमिडिटी होगी वहीं की मेजर करेगा, है ना। चलिए, तो पहली चीज तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो। दूसरा थोड़ा सा ट्रिक ऐसा है, हाइग्रो का जो प्रोनाउंसिएशन है वो लगभग कैसा है? हाइड्रो जैसा ही है। और हाइड्रो का मतलब क्या होता है? पानी, नमी एक तरीके से, है ना। तो नमी मेजर करने के लिए यूज किया जाता है हाइग्रोमीटर, आप ऐसे भी याद रख सकते हो। बेसिक चीज है, यदि इतना सभी आप ध्यान रखोगे, हाइग्रो एच से आता है एंड ह्यूमिडिटी भी एच से आता है, तो आपको ध्यान रहेगा कि हाँ, hygrometer used for measuring the humidity present in the air और द सॉइल। क्लियर? चलिए, तो बेसिकली हाइग्रोमीटर क्या करता है? वायुमंडल आर्द्रता मापन करता है। आर्द्रता का मतलब होता है कि वायुमंडल में नमी कितनी प्रेजेंट है, ह्यूमिडिटी कितनी प्रेजेंट है। क्लियर? तो ये है हाइग्रोमीटर जो बेसिकली बताता है मेजर करके कि कितनी नमी प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में या कि एयर में। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट तो आ गया भाई, इजी वाला है ये तो मैम ने कई बार बताया है। आ गया लैक्टोमीटर, लैक्टो लैक्टिक ये सारी चीजें आएंगी, दैट इज इट मीन्स कि ये रिलेटेड है किससे, मिल्क से, कर्ड से, दूध से या दही से। लैक्टोमीटर बेसिकली आपको ये इमेज इसलिए रखे क्योंकि आपके दिमाग में बैठ जाए, आपने एक गंजा दूध लिया, आपको डाउट हुआ आज तो दूध वाले ने बहुत पानी मिलाया है, मुझे पूरा मम्मी भरोसा है। आपने मम्मी से कहा मम्मी मैं पक्का बता रहा हूँ इसमें बहुत सारा पानी है। बोले ठीक है बेटा, तेरे को बड़ा पता है बहुत सारा पानी है, हमारा दूध वाला दस साल से हमको दूध दे रहा है। बोले रुको मम्मी अभी मैं प्रूव करके देता हूँ, आप science के स्टूडेंट हो। उठाया लैक्टोमीटर, लैक्टोमीटर उठाया और चेक करके बता दिया। मम्मी भी दंग, अरे वाह यार, है ना। तो लैक्टोमीटर बेसिकली बताता है कि आपका मिल्क जो है, दूध है, उसमें दूध एक्चुअल में मिल्क कितना परसेंट प्रेजेंट है, बाकी अशुद्धि जो है कितनी परसेंट है, यानी पानी कितना मिला है, बाकी चीजें कितनी उसमें मिली हुई हैं। तो हम किस लिए यूज करते हैं, दूध की शुद्धता मापने वाला जो यंत्र है वो क्या है, लैक्टोमीटर है। An instrument used for estimating the purity और richness of milk as a measuring glass, a specific gravity bulb और अदर ऑपरेटर्स। किसी भी चीज में आपने दूध रखा है, आप उसके थ्रू उसमें ऐसे रखोगे लैक्टोमीटर को और लैक्टोमीटर से पता चल जाएगा भाई कि आपका दूध कितना शुद्ध है और कितना शुद्ध है। एंड लैक्टो लैक्टिक आ रहा है, मीन्स दूध या दही वहां पर आएगा, ध्यान रहेगा। चलिए, तो लैक्टोमीटर क्या करता है मैम, लैक्टोमीटर बेसिकली दूध की शुद्धता मापन करता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आ गया मैनोमीटर। देखो मैनोमीटर को आप कैसे ध्यान रखोगे, मैनोमीटर जो है बेसिकली, यदि आपको यहाँ पर ये मैनोमीटर दिख रहा है, दिख रहा है मैनोमीटर में यहाँ पर जो रीडिंग है इसकी ये बार में दिख रही है। एंड बार किसकी यूनिट है बेटा, मैम बार की तो प्रेशर की यूनिट है। किसकी है, प्रेशर की यूनिट है मैम, दाब की यूनिट है हिंदी में कहें तो। मैनोमीटर क्या मेजर करेगा, बार में रीडिंग है, इट मींस प्रेशर मेजर करेगा, है ना। तो कंफ्यूज नहीं होना है। मैनोमीटर बेसिकली गैसों का प्रेशर मेजरमेंट करने के लिए यूज किया जाता है। कई बार जगह देखोगे भी यदि कहीं पर गैस लगी हुई है तो ऊपर ये मैनोमीटर लगा होता है कि बकायदा प्रेशर पता चलता रहे, ज्यादा तो नहीं हुआ, है ना। A manometer is an instrument used to measure and indicate the pressure. दो तरह के मैनोमीटर होते हैं, analogue and digital. Clear. Basically हमें क्या ध्यान रखना है कि manometer use to measure the pressure. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट तो इजी है यार, माइक्रोफोन है ना। अभी हमने देखा था हाइड्रोफोन, यहाँ पर आ गया माइक्रोफोन। माइक तो सभी को पता है, सबको पता है, सबको पता है। मैम भी माइक से पढ़ा रही है, है ना। मैम यहाँ पर ये माइक लगा हुआ है, मैम बोल रही है। तो बेसिकली माइक क्या कर रहा है, माइक जो हमारा साउंड निकला उस साउंड को एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया। आप सुन पा रहे हो वो किस चीज से सुन पा रहे हो? आप स्पीकर के थ्रू सुन पा रहे हो, है ना। फोन में जब आप बात करते हैं तो यहाँ से जब आप बात करते हैं तो यहाँ पर लगा होता है माइक। माइक के थ्रू आप बात करते हैं और ये माइक क्या करता है, इस साउंड को जो हमने बोला उसको एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके कहाँ पहुंचाता है, जिनसे आप बात कर रहे हैं, है ना। तो जिनसे आप बात कर रहे हैं वो कैसे सुन रहे हैं, तो वो स्पीकर के थ्रू सुन रहे होते हैं। तो क्लियर हुआ। बेसिकली जैसे हम बात करते हैं, आप इसको ध्यान रखें, दो चीजें होती, एक होता है माइक, एक होता है लाउड स्पीकर, है ना। तो माइक का मतलब है कि हमने जो बोला उस सिग्नल को किसमें कन्वर्ट किया, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में। एंड then जिससे हम बात कर रहे हैं वो कैसे सुन पा रहा है, वो लाउड स्पीकर के थ्रू सुन पा रहा है, यानी कि स्पीकर, है ना। तो दो चीजें होती हैं, दोनों से ही क्वेश्चन बन जाते हैं। माइक्रोफोन बेसिकली क्या है, तो माइक्रोफोन का आप ये पहला वाला वर्ड याद रखो, सिर्फ पहले तीन शब्द, कितना, माइक। माइक तो हमको पता है, माइक के थ्रू हम बोलते हैं, जो कि क्या होता है, नॉर्मल साउंड को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। तो microphone is nothing a mic, इसको शॉर्ट फॉर्म हम माइक माइक बोलते हैं, इसलिए माइक्रोफोन यदि आ गया टेक्निकल, अचानक से बच्चे घबरा जाते हैं, माइक्रोफोन तो नहीं सुना भाई, माइक सुना है, नहीं नहीं वही चीज है, है कि नहीं। चलिए, ध्वनि तरंगों को विद्युत तरंगों में परिवर्तित करता है। वही बात हुई कि जो आपकी साउंड वेव थी, क्या साउंड वेव जो आपने बोला उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, उसमें उसको आपके इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। Clear. A microphone called a mic या माइक इज अ डिवाइस या ट्रांसड्यूसर कहलाता है that convert sound into an electric signal, यानी कि जो साउंड हमने बोला उसको एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। Microphone are used in many application such as telephone. बिल्कुल टेलीफोन में जब हम बात करते हैं तो माइक की सख्त आवश्यकता होती है, नहीं माइक लगा होता है। या कोई कॉन्सर्ट हो रहा है तो माइक में ही, सिंगर्स क्या है, सिंगर्स के पास तो हर समय माइक में ही तो गाना गाते हैं, है ना। चलिए, यूज बताने की आवश्यकता नहीं, आप सभी को पता है कि माइक कहाँ कहाँ पर यूज करते हैं। बेसिकली ध्यान क्या रखोगे, माइक्रोफोन क्या है ma'am, which convert the sound wave into the electrical wave. Clear. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट भी इजी है, माइक्रोस्कोप। बताने की आवश्यकता नहीं है भाई, science बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन मैम एक चीज बताएंगे भाई, माइक्रोस्कोप में आ रहा है माइक्रो। माइक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म या छोटी, है कि नहीं भाई। माइक्रोस्कोप में आ रहा है माइक्रो, जिसका मतलब होता है सूक्ष्म या छोटी। माइक्रो पकड़ना है सिर्फ अपन को, और माइक्रो का मतलब होता है मैम सूक्ष्म या का या, या की कहें कोई बहुत छोटी वस्तु, है ना। तो बस इतना ही याद रखो कि माइक्रोस्कोप में मतलब है माइक्रो चीजों को, एकदम छोटी चीजों को हम यहाँ पर रखते हैं और इन लेंसेज को ऐसे घुमा घुमा करके देखते थे। science में यदि लैब किया हो, नौवीं दसवीं में भी बताते हैं ये, है ना, भले इलेवन से स्ट्रीम चेंज हुआ हो, लेकिन माइक्रोस्कोप लैब में लगभग सभी बच्चे देखे होते हैं। छोटी वस्तुओं को, सपोज आपको दही में देखना है लैक्टोबैसिलस जीवाणु होते हैं या नहीं, आपने दही की एक ड्रॉप यहाँ पर रखी और उसमें देखा कि बड़े-बड़े कीड़े ऐसे ऐसे चल रहे हैं ना, तो क्या आप नॉर्मल आइज से देख पाते हो कि हाँ दही में ऐसे ऐसे कीड़े चल रहे हैं? नहीं देख पाते हैं कि नहीं? तो यदि आपको एक्चुअल में देखना है तो आप यहाँ पर दही की एक ड्रॉप रखो और उसमें देखो। बेसिकली माइक्रोस्कोप क्या है मैम? तो सूक्ष्म वस्तुओं को आवर्धित रूप में देखने का यंत्र, यानी कि छोटी चीजों को, छोटी वस्तुओं को बड़े रूप में दिखाता है। नॉर्मल दही में तो हमें दिख ही नहीं रहा था यार कि कैसे कैसे है कि नहीं। नॉर्मल आप दही लेते हो डेली, बढ़िया नमक शक्कर मिला के खा लेते हो, कोई नमक में कोई शक्कर में, है ना। कभी थोड़ी देखा कि अरे इतने बड़े बड़े जीवाणु चल रहे हैं। जब हम उसको माइक्रोस्कोप में रखते हैं तो हम देख पाते हैं, यानी कि अति सूक्ष्म छोटी वस्तुओं को बड़े रूप में कन्वर्ट करता है। याद कैसे रखोगे? माइक्रो आ रहा है, माइक्रो का मतलब है छोटी वस्तुओं को। अब माइक्रोस्कोप बेसिकली क्या है? एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है which is examine for the too small object, जिसको कि हम नॉर्मल आईज से नहीं देख सकते, उनको देखने के लिए यूज किया जाता है। क्लियर? याद रहेगा? कैसे याद रखोगे? आप याद रखोगे कि माइक्रो का मतलब होता है बहुत छोटा, सूक्ष्म या माइक्रो, है ना, बहुत छोटा। तो माइक्रोस्कोप मैम छोटी वस्तुओं को बड़ा करके दिखाता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आ गया ओडोमीटर। नेक्स्ट क्या है आपका? ऑडोमीटर। नेक्स्ट क्या है आपका? ऑडोमीटर। अब ऑडोमीटर बेसिकली क्या करता है, जब आप गाड़ी चलाते हैं, जितने भी बच्चे गाड़ी चलाते हैं वो तो सभी जानते हैं ऑडोमीटर स्पीडोमीटर, है ना, लेकिन इन दोनों में डिफरेंस क्रिएट करना थोड़ा सा टफ होता है। लेकिन आप याद कैसे रखोगे हम बताते हैं। यदि आप डिफरेंस नहीं क्रिएट कर पा रहे हैं, पहले डिफरेंस बताती हूँ देन ये भी बता रही हूँ। ओडोमीटर बेसिकली क्या है? ओडोमीटर बताता है आपने कितनी डिस्टेंस कवर करी। सपोज पापा ने आपको स्कूटी दी, बेटा जाओ थोड़ा सा मार्केट से फल लेकर के आ जाओ, लेकिन आपको तो जाना कहीं और भी था। अब आपने पापा को नहीं बताया, आप चुपके से निकल गए, लेकिन पापा तो होशियार है, science के स्टूडेंट रहे हैं, उन्होंने चेक कर लिया, भाई गाड़ी तो लगभग पांच किलोमीटर चलनी चाहिए, पास में ही है मार्केट, ये कैसे पच्चीस किलोमीटर कैसे दिखा रहा है। कैसे चेक कर लेते हैं? ऑडोमीटर के थ्रू पता कर लेते हैं कि एक्चुअल में आपने कितनी डिस्टेंस कवर करी, जबकि स्पीडोमीटर के थ्रू आपकी स्पीड उसमें रिप्रेजेंट होती है कि आप कितनी स्पीड से जा रहे हो, है ना। अब जल्दी जल्दी जाना था भाई, पच्चीस कवर करना था तो आप एकदम फास्ट गए साठ की स्पीड में, पचास की स्पीड में, भाई और सबके लिए स्पीड हाई होती है, है ना, मेरे लिए तो साठ ही बहुत है, तो मतलब साठ सत्तर अस्सी जितनी भी स्पीड में आप गए तो वो कौन बताएगा? स्पीडोमीटर बताएगा।
नॉर्मली ओडोमीटर क्या बताएगा? ओडोमीटर बेसिकली क्या बताता है? ओडोमीटर बताता है कि आपने कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करी। तो ओडोमीटर क्या है मैम? ओडोमीटर वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी को मापने वाला यंत्र है, या कहेंगे an odometer is an instrument which measure the distance travelled by a vehicle such as bicycle और कार। यानी कि बेसिकली ओडोमीटर क्या करता है, आपने कितने डिस्टेंस ट्रेवल करी ये बताता है, है कि नहीं? चलिए, तो आपको याद कैसे रहेगा? आप दोनों चीजों को याद रखोगे। स्पीडोमीटर को कैसे याद रखोगे? स्पीडोमीटर में मैम आता है क्या? स्पीडोमीटर में आता है स्पीड, और स्पीड का मतलब है बताएगा वो कि आप कितनी स्पीड से ट्रैवल कर रहे हैं। तो बस यदि आपको स्पीडोमीटर भी याद है ना तो आप फिर गलत नहीं करोगे, क्योंकि आपको ध्यान रहेगा अरे स्पीडोमीटर तो स्पीड बताता है, तो ओडोमीटर तो स्पीड बताएगा नहीं। यानी ओडोमीटर क्या बताएगा? ओडोमीटर बताएगा कि आपने कितने डिस्टेंस ट्रैवल करी, यानी कि आपने कितनी दूरी ट्रैवल करी है, ये बताएगा ओडोमीटर। क्लियर? दोनों में डिफरेंस के साथ याद रखना, क्वेश्चन गलत नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है रेडियोमीटर क्या करता है? रेडियोमीटर क्या करता है? यहाँ पे भी पकड़ लो यार, आगे का वर्ड रेडियो पकड़ लो, सिर्फ उससे काम हो जाएगा। यदि आपने सिर्फ आगे का वर्ड ही पकड़ लिया उससे भी काम हो जाएगा। बेसिकली रेडियोमीटर में आ रहा है रेडियो, यानी कि ये मेजर करता है रेडिएशन। रेडिएशन का मतलब क्या है मैम? विकिरण। यानी कि रेडियोमीटर क्या है? वह विकिरण मापने वाला एक यंत्र होता है। Radiometer is a device used to measure the intensity of radiant energy, यानी कि जो रेडिएंट एनर्जी आ रही है, विकिरण ऊर्जा आ रही है, एक्चुअल में कितने इंटेंसिटी से, कितनी तीव्रता से आ रही है। नो डाउट सूरज से जब प्रकाश निकलता है तो पृथ्वी तक जो आपकी रेडिएंट एनर्जी पहुंचती है उसकी इंटेंसिटी कितनी है वो कैसे पता लगाओगे आप? रेडियोमीटर के थ्रू लगाओगे। तो याद रहेगा कि नहीं रहेगा? बिल्कुल रहेगा मैम। रेडियो पहला वर्ड है, रेडियो को हम रेडिएशन से रिलेट करेंगे, याद रखेंगे। तो रेडिएशन कितनी इंटेंसिटी से आ रहा है, इट मींस कौन बताएगा? ये रेडियोमीटर बताएगा। तो बेसिकली आपको ध्यान रखना है कि जो सन से इंटेंसिटी आ रही है उसमें बेसिकली आपको ध्यान रखना है कि रेडियोमीटर मेजर करता है कि कितनी इंटेंसिटी से रेडिएशन आ रहा है। Clear? Intensity of radiation measure करेंगे तो रेडियोमीटर का पहला ही तीन वर्ड आप याद रख लो, तो रेडिएशन रेडियो से ध्यान में रहेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या है?
नेक्स्ट है सैलिनोमीटर। सलाइनोमीटर क्या है? नेक्स्ट है आपका सलाइनोमीटर क्या करता है? सलाइन हम नॉर्मली बोलते हैं ना, ये वाटर बहुत सलाइन है, यानी कि लवण। सलाइन का मतलब होता है लवण या सॉल्ट, या सलाइन को आप ऐसे ध्यान रख सकते हो, सिर्फ आप सलाइन पकड़ो यानी कि सॉल्ट पकड़ो, हिंदी में कहें लवण कहें, और एसिड बेस एंड सॉल्ट तो खूब पढ़ा है, जिसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है मैम? सात होती है, न्यूट्रल होती है। क्लियर? तो लवण या नमक के घोल की सांद्रता मापन करने के लिए हम यूज करते हैं सलाइनोमीटर को। A salinometer is a machine that is capable of measuring the table salt NaCl content known as a salinity of a solution. Basically यदि कोई सॉल्यूशन है सोडियम क्लोराइड का, तो हमें पता करना है कि भाई उसकी सांद्रता कितनी है, है कि नहीं, कितनी सांद्रता है उसमें NaCl की, तो हम किसके थ्रू मेजर करेंगे? दैट इज सलाइनोमीटर के थ्रू। बिल्कुल टफ नहीं है, सलाइनोमीटर लिखा रहा है चाहे लवणता मापी लिखा रहा है, दोनों में ही क्लियर हो गया। सलाइन लवण यानी कि क्या मेजर करेगा? अब सांद्रता तो ध्यान रखोगे ना यार कि सांद्रता मेजर करेगा किसकी? लवण की, यानी उस लिक्विड में कितना प्रेजेंट है। क्लियर, याद रहेगा। चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट है स्क्रू गेज। यार पूरे स्कूल में हमने पढ़ा है वर्नियर कैलिपर्स, स्क्रू गेज, खूब सारे एक्सपेरिमेंट करवाए हैं कि नहीं? नहीं भी करवाए हैं तो ये आप इस चीज को, इंस्ट्रूमेंट को देखिए। स्क्रू गेज एक्चुअल में ऐसा ही दिखता है। मेजर क्या करता है, एकदम फाइन वायर है और उसकी आपको विड्थ चाहिए, चौड़ाई, तो कैसे निकालोगे? सपोज करो एक बाल आपने यहाँ से ऐसे निकाले, मैं कहूँ बेटा इस बाल की चौड़ाई कितनी है, कैसे बताओगे? कैसे बताओगे? स्क्रू गेज से बताओगे कि कैसी है, कितनी है उसकी चौड़ाई, है ना। इतनी फाइन वायर्स की यदि आपको विड्थ फाइंड करनी है तो स्क्रू गेज यूज किया जाता है। महीन तारों का व्यास ज्ञात करने के लिए, व्यास वही है क्या, diameter, diameter. The screw gauge is an instrument used for measuring accurately the diameter of a thin wire or the thickness of a sheet of metal. It consists of U-shaped frame. यहाँ पर होता है कि U shape frame, यहाँ पर बनी होती है स्केल, हम यहाँ पर फंसाते हैं जिस चीज को हमको मेजर करना है यहाँ पर, और देन हम उसको स्केल को एडजस्ट करके मेजर करते हैं। बहुत एक्सपेरिमेंट करवाए हैं स्कूल में टीचर्स, है ना, वर्नियर कैलिपर्स स्क्रू गेज का, ठीक है। चलिए, तो बेसिकली कैसे ध्यान रखोगे मैम, जो स्क्रू गेज होता है वो एकदम फाइन, एकदम पतली, जब मैम ने हेयर ऐसे याद दिला, ऐसे याद रखो ना, हेयर जो है वो किससे मेजर करते हैं, हेयर की जो है चौड़ाई मैम स्क्रू गेज के थ्रू। एकदम फाइन कोई वायर है, कैसे मेजर करोगे, स्क्रू गेज के थ्रू। क्लियर। तो ये आज हमने पार्ट टू में देखा कुछ ImportantMetersByDeepaliMam जो किसी भी एग्जाम में यदि science आ रहा है उसमें पूछे जा सकते हैं, तो बिल्कुल ध्यान रखना है ना। आपको लगे कोई डाउट है तो आप टेलीग्राम में मुझे मैसेज करिए, लिंक दी हुई है, आप ज्वाइन करिए मेरा टेलीग्राम, है ना। चलिए माय डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.